नमस्कार आप दीख्रे निउस फोर्डेशन और मैं हूँ सांख्वना आपके साथ बीते दिन बिहार के मुक्षमंत्रे निदीश कुमार पर औरंगाबाद में हो रहे कारिक्रम के दौरान एक कुरसी का तुकड़ा फेका गया था जो तेजी से मुक्षमंत्रे निदीश कुमा जिसका विज्जो भी खासा वाइरल हुआ था और इसमें मुक्षमंत्रे निदीश कुमार की सुरक्षा में तैनात कर्मी इस कुरसी के चुकड़े से मुक्षमंत्रे निदीश कुमार को पूरी तरीके से बचाते हुए नजर आये थे जिसके बाद पूरे महौल में अफरा तफडी मच गई थी लेकिन अब इस पूरे मसले को लेकर और रंगाबाद डियम का बड़ा बयान सामने आया है जहां पर उनोंने साफ कह दिया है किस तरह की अफवाओ से दूर रहे आई पी आजी के ओर से लाइब सेशन चलाया जा रहा था और उसमें साफ नजर आ रहा है कि ना तो मुक्षेमंद्री नितीश कुमार के उपर जानबूच कर कोई कुरसी का टुकरा फेका गया है ना उनका विरोध किया गया है और नहीं किनी भी लोगों को मुक्षेमंद्री नितीश कुमार के तरफ से मिलने से रोका गया है ऐसे पर औरंगाबाद डियम का कहना है कि इस तरह की अफवाव से दूर रहने की जरूरत है मीजिया चानलों के द्वारा इस तरह की खबरे चलाई गई थी जो पूरी तरीके से गलत है बताते चले कि बिहार के मुक्षे मंत्री नितीश कुमार सोमवार को बाल बाल बच गए उनकी सुरक्षा में बड़ी चूक सामने आई थी और अंगाबाद में भीड की ओर से उन पर तूटी हुई कुरसी का टुकडा उचला था तुकडा सीम नितीश कुमार की तरफ तेजी से आया कुरसी का टुकडा मुक्षे मंत्री के मुगे ठीक सामने से गुजरो और बगल में जा गिरा हालाकि सीम बच गए इसके बाद अफरा तफडी मच गए सुरक्षा कर्मियों ने घेरे में ले लिया नितीश कुमार की सुरक्षा घेरे में तैनाथ सेस्ट्री के अफसर संभावत खत्रे को टालते हुए नजर आए मुक्षे मंत्री पर फिर से कुरसी या दूसरी वस्तू को ना फीक दिया जाए इसे रोकने के लिए सुरक्षा कर्मी हाथ उठाते हुए नजर आए इधर औरंगाबाद जिला प्रसाशन ने मुक्षे मंत्री को लक्षित कर कुरसी का टुकरा फेके जाने की बाद को सेरे से खारस किया है हाला के विज्जो से ही जिला प्रसाशन की सफाई की पोल खुल जा रही है मुख्य मंत्री का पर कुरसी का टुकरा उचाले जाने के बाद राजवतिक दल के नेताओं ने अपने अपने हिसाब से प्रतिकर्या दी गौर्डलब है कि समाधान यात्रा के दौरान मुक्ष्यमंत्री निटीश कुमार सोमवार को औरंगाबाद के बारून प्रकंट के कंचन पुर्पहुचे थे यहां मुक्ष्यमंत्री को पंचायद भवन का उद्घाटिन करना था यहाँ पर उधगाचिन करने के बाद CM सुरक्षा कर्मियों के साथ जाने लगे ऐसे दोरान भीड में से मुक्ष्य मंतरी की तरफ कुरसी का टुकडा उच्छल कर आया हलाकि मुक्षमंत्री पर कुरसी का टुकरा उचलने को औरंगबाद प्रसाशन हमला नहीं मान चाही मीटिया में खबर आने के बाद सरकार की भद पिटने लगी है विपक्ष्रे मुक्षमंत्री नितीश कुमार की समाधान यात्रा पर सवाल खड़ा कर दिया है वही सत्ताधारी राज़त की तरफ से इसकी जाज की मांग की गई है इदर और अंगबाद डियम ने मुक्षमंत्री पर हमला याउने निशाना बना कर कुरसी का टुकरा फेके जाने की बात कोहीं सरे से खारस किया है और अंगबाद DM की तरफ से दी गई जानकारी को मुक्षिमंत्री हाउस की तरफ से रिलीज किया गया रिलीज में ये कहा गया कि मुक्षिमंत्री पर कुर्सी का टुकरा फेका गया ये खबर गलत है संपून कारिकरम का विज्जो IP आजी के माध्यम से लाइफ चलाय गया था इसमें पश्ट है कि नाहीं विरोध हुआ और नाहीं किसी स्थल पर नागरिकों को मिलने से रोका गया कुर्सी का टुकरा कारिकरम स्थल पर आने की सम्बन्द में पाये गया है कि आम लोगों से मिलते समय एक जगा पर नागरेक अती उतसा में जिन्दाबाद के नारे लगा रहे थे कुछ बच्चे मुक्षे मंतरी को देखने के लिए कुरसी पर खड़े हो गए थे समय वता एक कुरसी तूटने से कुरसी का टुकड़ा छिटक कर अंदर आया था किसी को लक्षित नहीं था सबी लोग अच्छे महौल में मुक्षे मंतरी से मिल रहे थे आदे गंटे तक मुक्षे मंतरी नागरेकों के बीच थे मीजे और अन्य प्रशास्ते का अधिकारी भी स्थल पर ही थे वहीं किसी प्रकार का विरोध प्रदर्शन नहीं था अफवा से दूर रहे मुक्षे मंतरी नितीश कुमार के साथ औरंगाबाद में घचत हुआ ये पूरा मामला अब कहा जा रहा है इसको लेकर कि ये खबर पूरे तरीके से गलत है अफवाओ से दूर रहने की जरूरत है जबकि आट जेडी ने इस पूरे मसले पर जाच की मांग की है तो वहीं बीजेपी तंच कस्ति हुई नजर आई है मुक्चे मंत्री नितीश कुमार पर कुर्सी का टुकरा फेकी जानी का विज्जो हर तरफ वाइरल है जुसे और एंगाबाद जिला प्रसाशन की तरफ से खारस किया गया है और कहा गया है कि इस तरह की खबरे बिल्कुल भी गलत है जबकि नहीं किसी प्रकार का विरोध प्रदर्शन हुआ और नहीं नागरिकों को मिलने से सियम नितीश की तरफ से रोका गया है अब देखना यह है कि इस मामले में आगे क्या कुछ होता है फला के लिए इस बड़ी अपडेट में अतना ही आना कही खबरों के लिए नमाय साथ बनी रहे न्यूस फोर नेशन में